दोस्तो इस सीरीज का नाम है रेचेड तो इस सीरीज में हम देखेंगे कि कोई फिजिकल या मेंटल बिमारी के लिए हम सबसी ज़्यादा एक डॉक्टर या नर्स पर रिविश्वास करते हैं लेकिन क्या होगा जब वही डॉक्टर या नर्स किसी डेमन से कमना हो जो पेशेंट के साथ भोती इन्हुमन एक्सपेरिमेंट करे यही हम आची कहानी में देखने वाले हैं इस सीरिस के कहानी शुरू होती है 1947 के एक mental asylum से जहाँ पर पेशेंट का भोती इन्हुमन तरीके से treatment किया जाता था एक दिन एक पेशेंट को एक bathroom में रखा जाता है जहाँ पर उसका पानी बहुत तेजी से गरम हो रहा था पेशेंट की स्किन भी जल रही थी और वो नर्स से रिक्वेस्ट कर रही थी कि उससे बाहर निकाल दें लेकिन नर्स लूसी डॉक्टर के दिये हुए ओडर के हिसाब से उसको 20 मिनिट तक गरम पानी में जलने देती है और फिर पेशेंट को तुरंत निकाल कर बर्फ के पानी में रख दिया जाता है पेशेंट के हालत मरने से भी बत्तर हो गई थी लेकिन लूसी के मताबिक पेशेंट अप प्योर हो चुकी है फिर डॉक्टर रिचर्ड अपने बाकी डॉक्टर और निर्स को लोबोटॉमिक केसे करते हैं ये सिखाते हैं पहले एक पेशेंट के ब्रेन में इसक्रू गुसा जाता है फिर उसकी आँखों से एक स्कुट्राइवर को गुसा कर उसके ब्रेन के एक इससे को चोट पहुचा जाती है जिस वज़े से जो पेशेंट अग्रेस्व भीएव करते हैं वो शान्त हो जाते हैं और उनका कोई पी रियक्शन नहीं निकलता है बाकी नर्स और डॉक्टर को ये प्रोसेस बहुत गिरोना लगता था लेकिन एक नर्स सारा को ये प्रोसेस बहुत अच्छा लगता था सारा की अगर बात करे तो कुछी हफ़तों पहले सारा इस होस्पिटल में नर्स की जॉब करने के लिए थी लेकिन उसको डॉक्टर रीचर्ड जॉब पर नहीं रखते है सारा को किसी भी कीमत पर इस हॉस्पिटल में जॉब करना थी तो सारा इसलिए एक नर्स की युनिफूम चुरा लेती है वो एक पेशेंट को गलत मेडिसिन दे देती है और सारा खुदी पेशेंट की उल्टी करवा कर उसको बचा लेती है फिर उसी दिन उस हॉस्पिटल में गवर्नर आया था जोके सारा के काम को देख कर उसे बहुत इंप्रेस था जिस वज़े से डॉक्टर रीचर्ड को सारा को काम पर रखना पड़ता है लेकिन सारा को पता था कि गवर्नर के जाने के बाद में डॉक्टर रीचर्ड किसी ने किसी भाने से सारा को जॉब से निकाल देगा तो इसलिए सारा एक डिप्रेशन वाले पेशेंट को बताती है कि एक चाकू डॉक्टर रीचर्ड के केबिन में है वो पेशेंट वेसे भी depression में था और अपनी जान लेना चाता था तो इसलिए वो पेशेंट डौक्टर रीचेट के कैबिन में जाकर रीचेट के चाकू से खुद को माड डालता है अब देखा जाए तो सीधे सीधे डौक्टर रीचेट इसमें फज जाएंगे और सारा ने भी ये देख लिया था तो इसलिए सारा डॉक्टर रीचरड को बोलती है कि वो उस लाज को संभाल लेगी तो डॉक्टर इसके टेंशन नहीं ले सारा उस पेशन्ट की डेड बोडी को जला देती है और अब डॉक्टर रीचरड सारा को जॉप से नहीं निकाल पाएंगे चुकि सारा के पास में डॉक्टर रीचरड का एक बहुत बड़ा सिक्रेट चुपावा था लेकिन सिर्फ एक जॉप के लिए सारा ये सब नहीं कर रही थी इसलिए सारा ने इस होस्पिटल में जौब ले ली थी ताकि अपने भाई को किसी भी तरह वो फासी की सजा से बचा ले लेकिन इधर आसान नहीं था एडमन को मडर करते हुए जेकब नाब के एक आई विटनेस ने देख लिया था सारा पहले जेकब के साथ अदूस्ती करके उसका ट्रस जितती है फिर जेकब को एक होटल में ले जाकर उसके ड्रिंक में कुछ मिलाकर वो उसको भ्योश कर देती है फिर सारा जेकब के साथ में लोबो टॉमी ओपरेशन करती है जिसके पाद जेकब जिन्दा तो था लेकिन एक लाश मन करेगा था अब विटनेस की प्रॉब्लम तो सॉल हो गए थी लेकिन एडमन को सजा से बचाने के लिए डॉक्टर रीचर्ट का सर्टिफिकेट चाहिए होगा जिसमें ऐसा लिखा हो कि एडमन सच में मेंटल पेशेंट है तो इसलिए सारा के कहने पर एडमन पागल जैसा बहेव करने लगता है लेकिन डॉक्टर रीचर्ट पी चालागते उनको पताता है कि सजा से बचने के लिए एडमन पागल होने का नाटक कर रहा है तो इसलिए डॉक्टर रीचर्ट को अपने हिसाब से काम करवाने के लिए सारा को डॉक्टर रीचर्ट के बड़े सिक्रेट का पता लगाना होगा सारों को पता लगता है कि कुछ साल पहले केमिलिया नाम की एक अमीर औरत ने अपने मेंटली डिजेबल बेटे जेक का इलाज करवाने को कहा था जेक और डॉक्टर रीचर्ट एक दूसरे से बाते कर रहे थे और जब डॉक्टर रीचर्ट का ध्यान कहीं और पर था तो जेक उनकी ड्रिंक में नशे की दौबा मिला देता है लेकिन गलती सा डॉक्टर रीचर्ट के सा으опас जेक भी बेहुश हो जाता है जेक को जब होश आता है तो उसके दोनों हाथ और दोनों पाउं डॉक्टर रिचर्ड ने नशे में कार देते हैं जिसके बाद डॉक्टर रिचर्ड वहाँ से भाग जाते हैं और कैमीलिया डॉक्टर रीचर्ट से बिल्ला लेने के लिए जोर्ज को डॉक्टर रीचर्ट को ढूंडने का काम देती है इस इंसिडेंस पर सारा अपना प्लान बनाती है और जोर्ज को डॉक्टर रीचर्ट के होस्पिटल का एडरस देती है और डॉक्टर रीचर्ट को भी जोर्ज का बाएगा ये बता देती है उस तरह तो जोर्ज होस्पटल आता है डॉक्टर को पकड़ने के लिए लेकिन डॉक्टर जोर्ज का सरपर अटेक करके उसको भ्योश कर देता है जोर्ज की जब आँके खुलती है तो वो एक बातरटब में था और डॉक्टर रीचर्ड बातरटब के पानी को गरम कर देते है और जोर्ज उस गरम पानी में जलने लगता है फिर बहुत कोशिश करने के बाद में जोर्ज किसी तरह खुद को उस बातरटब से निकाल लेता है लेकिन तब तक George की सिक्टी बुरी तरीके से जल चुकी थी डॉक्टर रीचर्ट को मारने के लिए George बाहर आता है लेकिन George को खत्रा माल कर सिकुरेटी उसको गोली मार देती है और George के वहें पर मौत हो जाती है डॉक्टर रीचर्ट के कहने पर सारा चोर्च के डेट बोडी को चला देती है अब ये मडर छुपाने के लिए डॉक्टर रीचर्ट एडमंड को उस सर्टिफिकेट को देने के लिए राजी हो जाते हैं फिर हॉस्पिटल में एक पार्टी होने वाली थी और डॉक्टर रीच को शुरू करना चाहते थे इसलिए अगले दिन पार्टी में एड्मेंड सेक्यूटी गार्ट को मा डलता है और उसी गन से केट सब को डराती है और दोनों वहाँ से भाग जाते हैं फिर रात के समय दोनों एक अपेंडन घर में रुपते हैं लेकिन अगले दिन पुलिस के मोद के सजा दी जाएगी एड्मेंड के सजा कैसी होगी यह पबलिक को दिखाने के लिए गवर्नर पहले एक दूसरे केदी को इलेक्ट्रिक चेर पर बढठा कर उसको इलेक्ट्रिक शुक देता है और इलेक्ट्रिक चो इतना जादा भहनक था कि उस क्रिमिनल की को medicine की मदद से penless mode देने की सोचती है लेकिन तब एक split personality disorder वाली patient जिसका नम Olivia था उसकी personality खुद को doctor माने लगती है और कहीं से gun लेकर admin को hospital से छोड़ देने की demand करती है गन को देखकर सब डर जाते हैं और Lucy admin की sale को खोल देती है फिर admin गन लेकर Lucy से अपनी sister के बारे में पूछता है कि उसकी sister ने उसको बचाने की कोशिश क्यों नहीं की लूसी उसको बताती है कि सारा खुद उसको penless mode देने के तयारी कर रही है यह सुनकर admin को बहुत बुरा लगता है कि उसकी बहन उसको मानना चाहती है और admin ओलीवा के साथ कार में वहां से निकल जाता है रास्ते में सारा और admin एक दूसरे को देखते हैं लेकिन admin अपनी sister से बाते नहीं करता है कहानी फिर कुछ सालों के बाद मेक्सिको में शुरू होती है जहां पर सारा कुछ लोगों के साथ में एक restaurant में lunch कर रही थी तब ही सारा अपने दोस्तों से एक news सुनती है कि एक नर्स ने साथ लोगों को मार दिया है और उसी टाइम सारा के लिए admin का एक phone आता ह और admin जल्दी उससे मिलने वालता और इससे के साथ ये कहानी ये प्रकतम होती है दोस्तों इस कहानी में हमने एक एसी नर्स को देखा जो कि अपने भाई को बचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है हॉस्पिटल में जोब पाने के लिए सारा ने एक suicide करवा दिया और ऐसा सारा ने कोशिश तो बहुत की कि अपने भाई को मोत के सजा से बचा ले लेकिन admin के दूसरे plan के करण उसको और भी जादा painful सजा मिली और इसलिए सारा अपने भाई admin को खुद penless मोत देने वाली थी क्योंकि वो भी किसी तरह admin को बचा नहीं पा रही थी लेकिन किसी तरह admin ब और कर चुकी है और उसी टाइम एडमन भी सारा को कॉल करता है मतलब कि admin सारा से बढला ले रहा था और उसी ने सारे की बात न्यूज मोडाली होगी